Hello everyone, welcome to Apna Campus. मैं हूं pushpendra yadav. तो यार UGC NET का जो एप्लीकेशन फॉर्म है दिसंबर 2022 वाला, उसको NTA ने रिलीज़ कर दिया है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि कैसे आपको इसका एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, जब आप इसका फॉर्म फिल कर रहे हैं उसमें किन किन बातों का ध्यान रखना है, यहाँ पे डिटेल कैसे एंटर करना है, डॉक्यूमेंट कैसे अपलोड करना है, पेमेंट कैसे करना है, इस तरह की सारी बातें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। तो इसके लिए आप वीडियो को एंड तक देखना, सारी बातें आपको समझ में आ जाएंगी। और साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। यहाँ पे आपको UGC NET के रिगार्डिंग जो भी अपडेट्स आएंगी फ्यूचर में, सब कुछ मैं आपको बताता रहूँगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फॉर्म को फिल करने के लिए सबसे पहले आपको आना होगा इनकी Official Website पे। इस वेबसाइट का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जब आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा जो आपको अभी स्क्रीन पे दिख रहा है। अब यहाँ पे आपको पेज को नीचे करना है और नीचे यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिखेगा UGC NET दिसंबर 2022 एप्लीकेशन, इस पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा और यहाँ पे देखिए नीचे साइड में आपको लिखा हुआ दिखेगा न्यू रजिस्ट्रेशन, ये दिख रहा है आपको, इस पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे फिर से न्यू पेज ओपन होगा और यहाँ पे लिखा हुआ है डाउनलोड इन्फॉर्मेशन बुलेटिन, इस पर क्लिक करके आप लोग इसको डाउनलोड कर लेना और एक बार इसको अच्छे से रीड कर लेना फॉर्म को फिल करने से पहले। फिर आप पेज को नीचे करेंगे, यहाँ पे बताया गया है कि फॉर्म को फिल करने के लिए फ़ीस कितनी देनी है। तो बच्चे जनरल कैटेगरी से आते हैं उनको ग्यारह सौ रुपये का पेमेंट करना है। जो ओबीसी या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से आते हैं उनको पाँच सौ पचास रुपये का पेमेंट करना है। जो बच्चे एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी या थर्ड जेंडर से आते हैं उनको दो सौ पचहत्तर रुपये का पेमेंट करना है। इसके बाद आप पेज को नीचे करेंगे और नीचे यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिखेगा I have downloaded, ऐसे करके यहाँ पे लिखा हुआ आपको दिख जाएगा। और बगल में यहाँ पे एक बॉक्स होगा, इस पर आप टिक करेंगे और नीचे यहाँ पे लिखा है क्लिक here to proceed, इस पर आप क्लिक करेंगे। इतना करने के बाद अब यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन वाला पेज है ये ओपन हो जाएगा और अब यहाँ से जो भी डिटेल आपसे पूछी जाएगी उसे आपको ठीक से फिल करना होगा। मतलब जो भी डिटेल आपके डॉक्यूमेंट्स में लिखी है, स्पेलिंग और बाकी चीज़ें बिल्कुल वैसे ही आपको यहाँ पे भी लिखना है। सबसे पहले यहाँ पे पूछा गया है पर्सनल डिटेल, तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना पूरा नेम लिखना है, फिर फादर का नेम लिखना है, मदर नेम लिखना है, नीचे डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेना है, आपका जेंडर क्या है, मेल फीमेल थर्ड जेंडर, आप उसको सिलेक्ट करेंगे। आइडेंटिटी टाइप, यहाँ पे बहुत सारे डॉक्यूमेंट दिए गए हैं, इनमें से जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास है उसको आप सिलेक्ट कर लेंगे। एग्जाम्पल अगर आप यहाँ पे पैन कार्ड को सिलेक्ट करते हैं तो आप पैन कार्ड सेलेक्ट कर लो और नीचे आपके को अपना पैन कार्ड का नंबर लिखना होगा। मतलब जो भी डॉक्यूमेंट आप ऊपर सेलेक्ट करेंगे नीचे आपको उसका जो नंबर है वो भी लिखना होगा। फिर इसके बाद बारी यहाँ पे आती है कॉन्टैक्ट डिटेल की। सबसे पहले आपको फिल करना है अपना हाउस नंबर, आपकी सब लोकेलिटी क्या लगती है, लोकेलिटी क्या है, कंट्री कौन सी है उसको सेलेक्ट करोगे, आप किस स्टेट में रहते हैं आप वो बताओगे, आपका डिस्ट्रिक्ट क्या है, पिन कोड कितना है, फिर ईमेल आईडी दो बार आपको लिखनी है, दो बार आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे लिखना है, अगर कोई आपके पास दूसरा ऑल्टरनेट कॉन्टैक्ट नंबर है तो आप उसको भी यहाँ पे दे सकते हैं। इसके बाद फिर बारी आती है परमानेंट एड्रेस की। अगर ऊपर वाला जो एड्रेस है अगर आपका वही परमानेंट एड्रेस है तो यहाँ पे एक बॉक्स दिखेगा सेम एज प्रेजेंट एड्रेस, इस पर आप टिक कर देंगे। अगर दोनों अलग है तो इस पर आप टिक नहीं करेंगे, नीचे का आपको अलग से फिल करना होगा और टिक करेंगे तो नीचे वाला आपको अलग से फिल करने की ज़रूरत नहीं है। फिर यहाँ पे बारी आती है पासवर्ड की। यहाँ पे आपको अपना एक अच्छा सा पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। पासवर्ड में आप लोग कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर, कुछ न्यूमेरिक वैल्यू, कुछ साइंस वगैरह ऐसे करके आप एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड क्रिएट करना। फिर नीचे पासवर्ड को कंफर्म करना। फिर यहाँ पे एक सिक्योरिटी क्वेश्चन दे रखा है, कोई भी एक सिलेक्ट कर लेना और उसका आंसर दे देना। ये आपको बाद में अगर आप कभी पासवर्ड भूल जाते हो तो उसको फॉरगेट करने में ईजी होगा। फिर लास्ट में आता है सिक्योरिटी पिन। अब यहाँ पे नीचे आपको जो पिन दिया हुआ है सेम पिन आपको ऊपर टाइप कर देना है और सब कुछ ठीक से फिल करने के बाद लास्ट में नीचे लिखा है सबमिट, इस पर आप क्लिक करके अपनी डिटेल को सबमिट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे एक पॉपअप विंडो आएगी, इसे आप क्लोज करेंगे। इसके बाद आपको न्यू पेज पे सारी डिटेल आपने जो फिल करी है आपको दिखाई जाएंगी। आपको उसको चेक कर लेना है सब कुछ ठीक फिल किया है नहीं। अगर कोई गलती आपको लगती है तो आप उसको ठीक कर सकते हो। अगर सब कुछ यहाँ पे ठीक लग रहा है तो आपको नीचे यहाँ पे लिखा है particular checklist to be verified, यहाँ पे हर एक नाम के आगे आपको जो बॉक्स दिख रहा है इस पर आपको टिक कर देना है। उसके बाद आप पेज को नीचे करेंगे, नीचे यहाँ पे लिखा है I agree, इसके आगे बॉक्स है इस पर भी आप टिक करेंगे और फिर नीचे लिखा है सबमिट एंड सेंड ओटीपी, इस पर आप क्लिक करके अगले स्टेप पे आ जाएंगे। अगर ऊपर कोई गलती है तो बगल में लिखा है एडिट registration फॉर्म, इस पर क्लिक करके आप उसको ठीक कर लेना, तब आगे बढ़ना। अब यहाँ पे बोल रहा है do you wish to submit registration form and get OTP, यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपने जो मोबाइल नंबर दिया हुआ है इस पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को आप यहाँ पे डाल देंगे और नीचे लिखा है सबमिट registration फॉर्म, इस पर आप क्लिक करके अगले स्टेप पे आ जाएंगे। इतना करने के बाद अब आपके सामने इस तरह का पेज आएगा और यहाँ पे देखिए साइड में लिखा हुआ आपको दिखेगा नीचे की तरफ verify mobile number and email ID. तो यहाँ पे मोबाइल नंबर को हम वेरीफाई कर चुके हैं ओटीपी डाल के। अब हम करेंगे ईमेल आईडी को वेरीफाई। अब इसके लिए आपको यहाँ पे जो लिखा है वेरीफाई ईमेल आईडी, इस पर आप क्लिक करेंगे। इतना करने के बाद आपके सामने नया पेज आएगा। यहाँ पे बोला गया सिक्योरिटी पिन डालने के लिए, तो नीचे जो सिक्योरिटी पिन यहाँ पे लिखी हुई है यही सिक्योरिटी पिन डाल के आप सबमिट करेंगे। इतना करने के बाद अब जो ओटीपी है आपके ईमेल आईडी पे भेजा जा चुका है, आपको वहाँ से देख के ओटीपी यहाँ पे डाल देना है और नीचे लिखा है वेरीफाई, इस पर आपको क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आ गया है your email ID is verified successfully और ऊपर लिखा है click here to go home, तो आपको इस पर क्लिक करना है। फिर से आप इसी पेज पे आ जाएंगे, यहाँ पे पेज को नीचे करेंगे और नीचे यहाँ पे लिखा है कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म, इस पर आप क्लिक करेंगे। फिर से यहाँ पे नया पेज आएगा, इस आप पेज को नीचे करेंगे और नीचे यहाँ पे लिखा हुआ दिखेगा पर्सनल डिटेल, लिखा हुआ है, इस पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो चुका है और यहाँ पे जो भी चीज़ें आपसे पूछी गई हैं उसे आपको ठीक से फिल करना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे पूछा गया नेशनैलिटी, इसे आप सेलेक्ट कर लेंगे। कैटेगरी, आपकी कैटेगरी क्या है वो आप बताएंगे। क्या आप पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से आते हैं, अगर आते हैं तो आप यस वरना नो कर देंगे। क्या आप डायबिटिक हैं, यस या नो बता देंगे। आपके फैमिली की एनुअल इनकम क्या है, पेरेंट्स की या गार्जियन की मिला के आप उसको बता देंगे।
क्या आप माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, यस या नो, आप वो बताएंगे। फिर पूछा गया subject name in post graduate exam, आपने कौन से सब्जेक्ट में अपना पीजी का जो एग्जाम है वो दिया है, आप उसको यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। और फिर लास्ट में यहाँ पे बोला गया सिक्योरिटी पिन एंटर करने के लिए, आप इसको एंटर करेंगे और नीचे लिखा है सेव एंड नेक्स्ट, इस पर आप क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे कंफर्म करने के लिए बोलेगा, आप यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे नया पेज ओपन हो चुका है और आपसे पूछा गया है कि क्या आपके पास आधार नंबर है, अगर है तो यस, वरना आप यहाँ पे नो पे क्लिक करेंगे। और उसके बाद यहाँ पे नीचे लिखा सबमिट, इस पर आप क्लिक करके अगले स्टेप पे आ जाएंगे। फिर यहाँ पे नया पेज आएगा और यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है कि आप अपने आधार कार्ड की डिटेल इनके साथ शेयर करना चाहते हैं, अगर हाँ तो आप पहले ऑप्शन को चूज़ करेंगे। फिर दूसरा है कि आपके आधार कार्ड की इन्फॉर्मेशन और जो यहाँ पे आपने फॉर्म में फिल किया है दोनों अलग अलग हैं, अगर दोनों अलग अलग हैं तो आप सेकंड ऑप्शन भी चूज़ करेंगे। अगर आप अपने आधार कार्ड को इनके साथ शेयर नहीं करना चाहते हैं तो आप थर्ड ऑप्शन पे चूज़ करेंगे। तो जो भी आपको ठीक लगे आप अपने हिसाब से चूज़ कर लेना। और नीचे यहाँ पे लिखा है डिक्लेरेशन, इस पर आप टिक करेंगे। सिक्योरिटी पिन आपको दिया गया है, इसे आप फिल करेंगे। और लास्ट में लिखा है सबमिट एंड नेक्स्ट, इस पर आप क्लिक करके अगले स्टेप पे आ जाएंगे। फिर से बोला गया है आर you sure, आप यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे नया पेज आ गया है और यहाँ पे पहले पूछा गया है अप्लाई फॉर, आप किसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं। यहाँ पे दो ऑप्शन दिया गया है, पहला है असिस्टेंट प्रोफेसर और दूसरा है जेआरएफ एंड असिस्टेंट प्रोफेसर। तो क्या आप एक के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या दोनों के लिए, आप अपने हिसाब से यहाँ पे चूज़ कर लेना। फिर पूछा गया है कि आप नेट के लिए कौन सा सब्जेक्ट ऑप्ट करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपको जो भी सब्जेक्ट देना हो आप उसको चूज़ कर लेना। फिर पूछा गया है कि आप किस मीडियम में क्वेश्चन पेपर चाहते हैं, इंग्लिश में, हिंदी में, जो भी है आप उसको चूज़ कर लेना अपने हिसाब से। फिर नीचे पूछा गया है एग्जाम सिटी, तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन चूज़ करने हैं। पहले आपको स्टेट का नाम चूज़ करना है और बगल में आपको सिटी चूज़ करना है। तो आप लोग अपने हिसाब से जो भी आपके घर के पास पड़ता हो अपने अकॉर्डिंग आप लोग इसको सिलेक्ट कर लेना। पहले स्टेट सेलेक्ट करना, फिर उस स्टेट में कौन सा सिटी आपको पसंद है उसको आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना। ऐसे करके आपको चारों ऑप्शन यहाँ पे चूज़ करना होगा। फिर नीचे यहाँ पे बोला गया है कि आपके फादर स्लैश गार्जियन का ऑक्यूपेशन क्या है, आप वो बता देंगे। उनकी क्वालिफिकेशन क्या है वो बताएंगे। मदर का ऑक्यूपेशन क्या है वो बताएंगे। मदर की क्वालिफिकेशन क्या है आप वो बताएंगे। फिर नीचे बोला गया सिक्योरिटी पिन, यहाँ पे सिक्योरिटी पिन डालेंगे और लास्ट में लिखा है सेव एंड नेक्स्ट, इस पर क्लिक करके अगले स्टेप पे आ जाएंगे। अब यहाँ पे बारी आती है एजुकेशन डिटेल की और इसमें सबसे पहले पूछा गया है पोस्ट ग्रेजुएट क्वालिफिकेशन डिटेल, आपका जो पोस्ट ग्रेजुएट का कोर्स है उसके बारे में आपको डिटेल यहाँ पे देनी है। तो सबसे पहले यहाँ पे पूछा गया है कि क्या आप पास हो चुके हैं, पास हो गए हैं या अपीयरिंग है वो बताना है। फिर किस ईयर में पास हुए थे या किस ईयर में अपीयरिंग होंगे वो सिलेक्ट कर लेना है। आपके कोर्स का या स्ट्रीम का नेम क्या था वो बताएंगे। आपका रिजल्ट आ गया है या नहीं आया आप वो बताएंगे। आपका जो एग्ज़ाम है वो आपने इंडिया से किया है या बाहर से आपको बताना है। किस स्टेट से किया है, आपके बोर्ड का या यूनिवर्सिटी का नेम क्या था, रिजल्ट का मोड क्या था, परसेंटेज है या फिर सीजीपीए है, उसको सेलेक्ट करेंगे। और उसके बाद नीचे आपको अगर रिजल्ट आ गया है तो नीचे आपको उसका मार्क्स भी बताना होगा। और सब कुछ ठीक से फिल करने के बाद लास्ट में बारी आती है सिक्योरिटी पिन की। यहाँ पे आपको सिक्योरिटी पिन जो दिख रहा है इसको फिल करके नीचे लिखा है सबमिट एंड नेक्स्ट, इस पर क्लिक करके आपको अगले स्टेप पे आना होगा। फिर यहाँ पे बोल रहा है कंफर्म करने के लिए आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद अब यहाँ पे बारी आती है एमफिल की डिटेल की। क्या आपने एमफिल में एडमिशन लिया है, यस या नो। नहीं लिया तो अगले स्टेप पे आएंगे, अगर लिया है तो उसकी डिटेल आपको फिल करनी होगी। फिर पूछा गया पीएचडी के बारे में, अगर लिया है तो यस वरना नो, अगर लिया है तो उसकी डिटेल आप फिल करेंगे। फिर पूछा गया कि क्या आपने कोई रिसर्च वगैरह की है, अगर की है तो आप उसको बता देंगे। फिर बोला गया कि क्या आप एक्स सर्विस मैन हैं, अगर हैं तो आप उसको बता देंगे, वरना आप नो करके छोड़ देंगे। और फिर बोला गया है कि सिक्योरिटी पिन एंटर करने के लिए आप इसको एंटर करेंगे और लास्ट में लिखा है सेव एंड नेक्स्ट, इस पर क्लिक करके अगले स्टेप पे आ जाएंगे। मतलब जो भी आप फिल कर रहे हैं सब कुछ आपको अपने हिसाब से फिल करना है। यहाँ पे जो मैं वीडियो बना रहा हूँ सिर्फ मैं आपको एक डेमो के लिए बना रहा हूँ कि फिल करना कैसे है, कहाँ पे क्या फिल करना है, बाकी डिटेल आपको अपने अकॉर्डिंग ही फिल करना होगा। तो यहाँ पे मैं नेक्स्ट पे क्लिक करके अगले स्टेप पे आ जाऊँगा। फिर बोला गया कंफर्म करने के लिए आप यस पे क्लिक करके अगले स्टेप पे आ जाएंगे। इसके बाद बारी यहाँ पे आती है डॉक्यूमेंट को अपलोड करने की। अब इसके लिए यहाँ पे लिखा है चूज़ फाइल, इस पर आप क्लिक करेंगे, पहुँच जाएंगे गैलरी में, वहाँ से आप फोटो को सिलेक्ट कर लेंगे या सिग्नेचर को सिलेक्ट कर लेंगे, यहाँ पे आ जाएगा। फिर एक्शन लिखा है उसके नीचे लिखा है अपलोड, उस पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे आके अपलोड हो जाएगा। अपलोड दोनों कर लेंगे। फिर नीचे यहाँ पे लिखा आएगा आपको सिक्योरिटी पिन एंटर करने के लिए, उसको एंटर करेंगे। फिर लिखा है सेव एंड नेक्स्ट, उस पर क्लिक करके अगले स्टेप पे आ जाएंगे। फिर यहाँ पे पॉपअप आएगा, आप इसे क्लोज करेंगे और क्लोज करने के बाद अब यहाँ पे आपने जो भी डिटेल अभी तक फिल करी है सब कुछ आपको रिव्यू करने के लिए बोला जाएगा। आप इसको देख लेना कि सब कुछ ठीक है नहीं। अगर कोई गलती आपको लगती है तो आप अभी भी ठीक कर सकते हैं। बगल में लिखा है ना एप्लीकेशन फॉर्म स्टेप्स, यहाँ पे जहाँ पे भी कोई गलती लगती है उस वाले पे क्लिक करके आप इसको ठीक कर सकते हैं। अगर सब कुछ ठीक हो तभी आप आगे अगले स्टेप पे जाना, अगर कोई गलती हो तो पहले ठीक कर लेना। सब कुछ ठीक करने के बाद आपको पेज को नीचे करना है। नीचे अब यहाँ पे लिखा है particular checklist to be verified, यहाँ पे अब जितने भी बॉक्स आपको दिख रहे हैं सब पे आपको टिक करना है। और नीचे लिखा है डिक्लेरेशन I agree, फिर लिखा है फाइनल सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन, इस पर आप क्लिक करके अगले स्टेप पे आ जाएंगे। फिर बोला गया कंफर्म करने के लिए आप इस पर क्लिक करके अगले स्टेप पे आ जाएंगे। अब यहाँ पे एक ऐसा पेज आएगा, आप यहाँ पे पेज को नीचे करेंगे। अब सब कुछ यहाँ पे फिल हो चुका है। अगर अभी भी कोई गलती आपको लग रही है तो एडिट पे जाके आप इसको ठीक कर लेना। अगर सब कुछ ठीक लग रहा है तो अब आप यहाँ पे पेमेंट कर देना। अब पेमेंट करने के लिए यहाँ पे लिखा है पे एग्जामिनेशन फीस पे आप क्लिक करके पेमेंट करेंगे तो आपकी जो भी कैटेगरी वगैरह है उसके हिसाब से आपको अपनी पेमेंट करनी होगी। अब यहाँ पे बोल रहा है सिलेक्ट मोड ऑफ पेमेंट, यहाँ पे ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे और नीचे लिखा है प्रोसीड फॉर पेमेंट, इस पर आप क्लिक करेंगे। बोल रहा है आर यू श्योर, यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। फिर इस तरह का पेज आएगा, आप यहाँ पे पेज को नीचे करके जो भी ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है इस पे जाके आप लोग अपनी पेमेंट कर सकते हैं और आपकी पेमेंट हो जाएगी, आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपना फॉर्म फिल कर लेंगे।
I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपको कमेंट में रिप्लाई कर दूंगा। तो उस तरह से आप लोग अपना फॉर्म फिल कर लेना। तो I hope आपको समझ में आ गया है। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही। बाकी आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पे आपको UGC NET के रिगार्डिंग जो भी अपडेट्स आएंगी सब कुछ मैं बताता रहूँगा। फिलहाल अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में।